Hello everyone, welcome to Shah Knowledge Bank. स्वागत है आप सबका फिर से learn polity through MCQ series में। आज हम लोग polity का थर्ड पार्ट लाए हैं। दो पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, वो आप लोग देख लीजिए, then ये वाला पार्ट कंटिन्यू कीजिए। ठीक है, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। डेली शेड्यूल है ये हमारा। हिस्ट्री की क्लास शाम को 5 बजे आती है, polity की क्लास शाम 7 बजे और इकोनॉमिक्स की MCQs की क्लास आती है हमारी रात को 9 बजे। ये तीनों टाइम है, नोट कर लीजिए और इन टाइमों पे आ जाइए। आपकी वर्दी कहीं नहीं है, आपकी वर्दी पक्की है फिर। ठीक है, 2 स्टार आपके कंधों पे दिलवा के रहेंगे हम अगर आप लोग टाइम से क्लास कंटिन्यू करते हैं तो। और इस लेक्चर का अगर आपको PDF चाहिए, हमारी सभी क्लासेस की लेक्चर्स की PDF जो है वो हम Telegram Channel पे अपलोड कर देते हैं, that is Shah Knowledge Bank. ये लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और काफ़ी बच्चों की ये भी होते हैं सर कि करंट अफेयर कहाँ से करें, करंट अफेयर्स तो ये वाले तो GS के तो मिल जाता है, करंट अफेयर्स कहाँ से करें ईजिली। तो करंट अफेयर हम लोग शॉर्ट में Instagram पे अपलोड कर देते हैं, डेली के करंट अफेयर्स वहाँ आपको मिल जाएंगे, आप डेली पढ़िए और बाद में कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। और शॉर्ट ट्रिक्स के थ्रू हम रील्स बनाते हैं वहाँ पे, चाहे polity के हों, हिस्ट्री के हों, या फिर इंपॉर्टेंट डेज हों, या फिर कोई थीम हो किसी डे की, तो वो हम through reels trick and tips के साथ आपको वहाँ पे समझाते हैं। वो हमारे Instagram चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो Instagram चैनल हैंडल भी लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट से, what is the minimum permissible age for employment in any factory और माइन। ठीक है, किसी भी फैक्ट्री या माइन में कम से कम एज क्या होनी चाहिए आप जिसमें काम कर सको। ठीक है, 12 साल, 14 साल, 16 साल या फिर 18 साल। तो ये मिनिमम एज है हमारी 14 years. 14 years and above हो आप तो ही आप किसी फैक्ट्री या फिर माइन में काम कर सकते हैं, याद रखिएगा ये। ओके, क्वेश्चन 2 देखिए, which of the following is not a condition for becoming a citizen of India. ठीक है, आप इंडिया की नागरिकता किस कंडीशन से नहीं ले सकते इनमें से। बाय बर्थ ये तो होती है सबके पास, ठीक है, एक्वायरिंग प्रॉपर्टी, ठीक, बाय डिसेंट या फिर बाय नेचुरलाइजेशन। आपको ये तो पता ही होगा सिटीजनशिप जो है हमारी, ठीक है, ये पार्ट 2 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आती है, ठीक, अंडर आर्टिकल 5 to 11, ठीक, ये आपको पता होगा। और नेक्स्ट फर्दर थिंग is क्या, सिटीजनशिप एक्ट 1955, ये हमें क्या बताता है कि हम किस तरीके से सिटीजनशिप एक्वायर कर सकते हैं और किस तरीके की सिटीजनशिप हम लॉस कर सकते हैं। तो 5 तरीके होते हैं जिनसे हम सिटीजनशिप ले सकते हैं और 3 तरीके होते हैं जिस तरीके से हम सिटीजन अपनी खो सकते हैं। तो ठीक है, ये 5 तरीके कौन कौन से हैं। First one is by birth, ठीक है, second one is by descent, third one is by naturalisation, और फोर्थ वन आ जाता है हमारे पास by registration. Last fifth one कौन सा आता है, by incorporation of any territory. किसी भी टेरिटरी को अगर इंडिया एक्वायर कर लेता है तो उस टेरिटरी में जितने भी लोग हैं तो उनको भी इंडियन सिटीजनशिप मिल जाएगी। ये पांच तरीके होते हैं जिससे हम एक्वायर कर सकते हैं इंडियन सिटीजनशिप को, by birth, by descent, by naturalisation, by registration and by incorporation of Indian territory. ये पांच तरीके हैं। Then हमारे पास तीन तरीके आते हैं जिनसे हम क्या कर सकते हैं, अपनी सिटीजनशिप को खो सकते हैं। इनमें कौन कौन से तीन तरीके आते हैं? पहला आ गया हमारे पास बाय टर्मिनेशन, ठीक है, दूसरा आ जाता है बाय रेनुंसिएशन, तीसरा आ जाता है हमारे पास बाय डेप्रीवेशन। ये तीन तरीके हैं जिनसे हम अपनी इंडियन सिटीजनशिप खो सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ये पांच हैं जिनसे हमें इंडियन सिटीजनशिप मिलती है, इनसे हमारी इंडियन सिटीजनशिप चली जाती है। ये 1955 सिटीजनशिप एक्ट 1955 में बताए गए हैं पांच तरीके एक्वायर करने के और तीन तरीके लॉस करने के, ठीक है। तो अब किसी के कंसेप्ट होते हैं, सर ये OCI card क्या है, PIO क्या है, NRI क्या होता है। तो सिंपली देखो NRI क्या है, ठीक, NRI वो बंदे हैं जो सिटीजन तो हैं इंडिया के बट रिजाइड कर रहे हैं बाहर किसी कंट्री में, ठीक है, चाहे जॉब कर रहे हो चाहे कोई किसी और काम से, तो वो क्या होते हैं, नॉन रेजिडेंट ऑफ इंडिया, मतलब इंडियन सिटीजनशिप उनके पास है बट रह इंडिया में नहीं रहे। ये क्या हो जाता है हमारे पास, NRI। Next हमारे पास क्या आ जाता है, PIO, ठीक है। अब PIO क्या होता है, ठीक, PIO that is person of Indian origin, ठीक है। अब इसमें क्या है, किसी भी पर्सन, जैसे XYZ मान लो ये कोई X बंदा है, ये US में है, ठीक है, US की सिटीजनशिप है इसके पास, बट ये PIO कैसे हुआ, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के, इसके जो माँ बाप थे, ठीक है, मदर या फादर, उनमें से उनके पास क्या थी, सिटीजनशिप थी इंडिया की, तो ये क्या हुआ, PIO, ठीक है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ठीक है। XYZ कोई भी हो, अगर उसके पेरेंट्स, ठीक है, पीछे से कोई भी उसका इंडियन सिटीजनशिप उनके पास थी तो वो PIO कहलाएगा। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, OCI, overseas citizenship of India. ये हमने ड्यूल सिटीजनशिप कंसेप्ट इसको बोल सकते हो आप, OCI, ठीक है। OCI card बनता है कोई भी बाहर का बंदा, ठीक है, जो इंडिया में आके, जो इंडिया का था उसने अब बाहर की सिटीजनशिप ले ली है, अब इंडिया में आके वो कुछ काम या फिर कुछ प्रिविलेज लेना चाहे तो उसको बनाना पड़ता है OCI card, overseas citizenship of India, ठीक है। वो जो पर्सन है उसको रजिस्टर करना पड़ेगा, OCI card holder बनना पड़ेगा अंडर सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955। तो ये तीन कंसेप्ट भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, NRI, PIO and OCI, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग ने बताया या नहीं, आप इस इजीली आप लोग बता पा रहे होंगे। इसका क्या है, option B is the correct answer. मतलब इसमें नॉट पूछा था तो प्रॉपर्टी एक्वायर करने से किसी को सिटीजनशिप नहीं मिलती। क्वेश्चन थर्ड देखिए, Who is competent to prescribe condition as for acquiring Indian citizenship? ठीक है, इनमें से कौन ऐसा है जो टर्म्स एंड कंडीशन को अप्लाई करके हमें सिटीजनशिप को दे सकता है? Parliament, state legislature, president, attorney general. तो ये कौन है? पार्लियामेंट ही है। एक यही एकमात्र बॉडी है जो हमें सिटीजनशिप दिलवा सकती है किसी भी बाहर के बंदे को। कौन? पार्लियामेंट अप्रूव करती है। Question fourth, which of the following statement regarding the acquisition of Indian citizenship is correct? ध्यान से सुनिएगा। If citizenship is be acquired by registration, 6 month residence in India is essential. ठीक है जी। If citizenship is be acquired by naturalization, the person concerned must have resided in India for 5 years. Okay. Option C, if born in India, only that person can acquire citizenship, at least one whose parents is an Indian. ठीक है जी। नेक्स्ट वन is आ गया, rules regarding the citizenship of India shall not be applicable to Jammu and Kashmir. Okay, अब यहां पे देखिए कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। हमारे पास सीधी सी बात है, अगर कोई बंदा इंडिया में है, ठीक है, इंडिया में पैदा हुआ है, उस पर्सन को सिटीजनशिप आराम से मिल जाएगी क्योंकि उसके पेरेंट्स इंडिया हैं। That is C option is correct answer. ठीक है, अब तुम हो, तुम्हारा जो बच्चा होगा उसने आके इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई थोड़ी ना करना है, तुम इंडियन हो तो तुम्हारा जो बच्चा है वो भी ऑटोमेटिकली इंडियन होगा। That's why option C is the correct answer. ठीक है, according to the Citizenship Act 1955, Indian citizenship can not be acquired by children of diplomat or alien enemies born in India or on after 26th January 1950. Okay. Children born of Indian citizen abroad. Okay. Incorporation of territory not forming part of India at commencement of constitution. ठीक है, Denaturalization. ठीक है, अब इनमें से कौन सा पार्ट नहीं होगा इसका? That is option A. कोई भी डिप्लोमेट जो यहाँ इंडिया में काम करना आता है, चाहे वो फ्रेंडली हो चाहे वो एनिमी हो, तो इन दोनों में से अगर उनका कोई बच्चा यहाँ पे बॉर्न होगा इंडिया में तो उनको सिटीजनशिप ऐसे नहीं मिलेगी। किसी को भी इंडिया में पैदा होने से सिटीजनशिप नहीं मिलती। तो ऑप्शन ए is incorrect, तो that's why इसका ऑप्शन क्या आएगा? A is the correct answer. Question 6 देखिए, citizenship provisions are enshrined in constitution in part 2 article 5 to 11, part 2 article 5 to 6, part 1 article 5 to 11। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ठीक है, move to next question. Which of the following article describes about the personal voluntarily acquiring citizenship of foreign state not to be citizen?
ठीक है, इसमें से कौन सा आर्टिकल डिस्क्राइब करता है कोई बंदा अपनी मर्जी से सिटीजनशिप छोड़ दे, ठीक है, फॉरेन की सिटीजनशिप उसने एक्वायर कर ली हो तो इंडियन सिटीजन उसकी ऑटोमेटिकली छूट जाएगी। ये कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? आर्टिकल 5, आर्टिकल 7, आर्टिकल 8 या आर्टिकल 9? तो बताइए मुझे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन 7 का, that is article 9। ये आर्टिकल 9 में कहा गया है ऐसा, अगर कोई भी बंदा जो बाहर में वॉलंटरली किसी भी सिटीजनशिप को अक्वायर करेगा फॉरेन की, तो वो इंडियन सिटीजनशिप खो देता है, वो इंडियन सिटीजन नहीं रहता, that is article 9। ठीक है, क्वेश्चन 8 देखिए, details on how citizenship may be acquired and terminated are enumerated in. मैंने आपको स्टार्टिंग में ये क्वेश्चन बताया था, part 2 of Indian constitution, the Citizenship Act 1955, Schedule 1 of the Constitution, various enactment of Parliament. तो आप इजीली इसका आंसर बता सकते हैं, Citizenship Act 1955, option B is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन 9 देखिए, a person can become a citizen of India even if born outside India if his or her father is Indian, mother is Indian, नहीं, एक के होने से नहीं चलेगा, mother is a citizen of India at the time of person birth, ठीक है, या फिर फादर और mother is a citizen of India at the time of person's birth. ठीक है, माँ या बाप दोनों में से कोई एक अगर इंडियन सिटीजन होगा तो उस बंदे को इंडियन सिटीजनशिप मिल जाएगी, क्योंकि वो इंडिया का है तो बाहर पैदा हुआ उससे फर्क नहीं पड़ता, इंडियन सिटीजनशिप उसको ईजिली मिल जाएगी। Option D is the correct answer. Which of the following rights was described by Dr. B.R. Ambedkar as heart and soul of the Indian Constitution? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लिख के दीवार पे चिपका दो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है ये। Right to freedom of religion, right to property, right to equality या फिर राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। Heart and soul of the constitution किसको बोला जाता है? राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। किसने कहा था इसको? डॉक्टर BR Ambedkar ji ने। Okay, according to article 23 following are prohibited: traffic in human beings, beggary, slavery, bonded labour, ठीक है, B monopoly of trade, sales of incenses, visit to terrorist infected areas. तो इसमें आर्टिकल 23 में क्या बोला गया था, जो ट्रैफिक ह्यूमन बींग्स में बेगरी, स्लेवरी और बॉन्डेड लेबर है, इसमें ये प्रोहिबिट किया जाएगा article 23, that is option E is the correct answer. ठीक, क्वेश्चन 12 देखिए, Once the proclamation of emergency is made, the right of a citizenship to move the Supreme Court for the enforcement of fundamental rights is suspended by.
ठीक है, कोई भी इमरजेंसी लगती है देश में, ठीक है, उसको सुप्रीम कोर्ट मूव कर देता है, इन्फोर्स करता है क्या, fundamental rights को सस्पेंड कर दिया जाता है। तो उसको कौन बोलता है, इनमें से ये कौन बंदा है जो सस्पेंड करता है? प्राइम मिनिस्टर करता है, प्रेसिडेंट करता है, लोकसभा का स्पीकर करता है, या फिर chief justice of supreme court करता है। तो ये कौन करता है? That is president of India. ठीक है, ये प्रेसिडेंट के पास ही पावर होती है, ये वही सस्पेंड कर सकता है। ठीक, क्वेश्चन 13, अंडर आर्टिकल 368, यहां आपने आर्टिकल 368 देखा तो मतलब amendment, ठीक है, समझ आ गया होगा। Parliament has no power to repeal the fundamental rights because parliament repeal नहीं कर सकता fundamental rights को, क्यों? क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट है पार्ट थर्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, ह्यूमन rights या फिर ट्रांजिशनल rights हैं इसलिए, या फिर पार्ट है ये बेसिक स्ट्रक्चर और एसेंशियल फ्रेमवर्क ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, ये option D is the correct answer. आप जो है रिपील नहीं कर सकते basic structure of Indian constitution को, तो जो fundamental rights हैं वो बेसिक स्ट्रक्चर में आता है, इसलिए इसको आप रिपील नहीं कर सकते। और एक चीज़ आपको मैं और बता दूं कि बेसिक स्ट्रक्चर में क्या क्या आता है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट जो बोल देगी कि ये बेसिक स्ट्रक्चर में है तो वो आ जाएगा, जो बोलेगी नहीं है तो वो नहीं आएगा, ये चीज़ याद रखिएगा। Fundamental duties have been added in constitution by 42nd Amendment Act 1976 in accordance with the recommendation of Santhanam committee, Sarkaria committee, Swaran Singh committee या इंदिरा गांधी कमेटी। ठीक है, 14th question का आंसर है that is option C, Swaran Singh committee. जो 42nd amendment हुई थी, इसका लेक्चर मैंने अभी लास्ट वीक ही अपलोड किया। 42nd amendment को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। ठीक है, क्यों मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है ये आप लोग उस लेक्चर में डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैंने वहाँ पे fundamental duties, प्रियम्बल में जो चेंज आए थे वो, बाकी भी जो हमने काफ़ी सारे चेंजेस किए थे उसमें, तो इसलिए उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। तो आप उस लेक्चर को भी देख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप 42nd amendment act 1976 को भी पढ़ सकते हैं। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। क्या ये स्वर्ण सिंह कमेटी के थ्रू रिकमेंड किया गया था fundamental duties, ये ऐड हुई थी कब? 42nd amendment के अंदर। Respect for national flag and national anthem is fundamental right of every student, fundamental duty of every citizen, directive principle of state policy, ordinary duty of every citizen. तो ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है हर एक इंडियन सिटीजन की, ठीक है, कि हमारी जो नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करें। So option B is the correct answer. Hope so ये डिस्कशन आपके लिए फ्रूटफुल रही होगी। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक करके कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको क्यों पसंद नहीं आया। तो आज के लिए इतना ही, आज यहीं पे रखते हैं, कल कंटिन्यू करेंगे further. God bless you, keep learning, keep sharing.